हेलो एवरीवन, कैसे हो तुम लोग? थर्ड चैप्टर में आती हूं मैं कंडीशनल सेंटेंस में। बेटा कंडीशनल का मतलब होता है कंडीशन से बना है, एडजेक्टिव कंडीशनल। कंडीशन का मतलब होता है शर्त। शर्त वाले वाक्य कंडीशनल सेंटेंस में आते हैं। और शर्त का मतलब क्या, देखो, अगर मैं डॉक्टर होती तो मरीजों की सेवा करती, मतलब भाई डॉक्टर होती तब ना सेवा करती, मतलब नहीं कर सकती हूँ। शर्त है सेवा करने में, क्या डॉक्टर होती तो। अगर मैं दिल्ली आऊंगी मैम तो आपसे मिलूंगी, यानी आप मेरे से मिलने की इच्छा रखते हो, लेकिन एक शर्त है क्या कि दिल्ली आऊंगी तब मिलूंगी। मान लो अगर आप पास्ट की बात करोगे, अगर मैं दिल्ली आई होती तो आपसे मिलती, यानी दिल्ली आई होती पास्ट तब मिलती, है ना। यानी पास्ट हो या प्रेजेंट हो या फ्यूचर हो, अगर आपका सेकेंड एक्शन किसी एक्शन यानी फर्स्ट एक्शन पर निर्भर करे तब वाक्य कंडीशनल सेंटेंस कहलाता है। जो मैंने लिख दिया है <clears throat> शर्त वाले वाक्य कंडीशनल वाक्य कहलाते हैं। Sentences that comprise a condition are called conditional sentences. इसमें बेटा दो क्लॉज होंगे। अब क्लॉज कैसा क्लॉज, देखो ध्यान से बेटा, क्लॉज क्या होता है वो भी मैं बता दूं और एक छोटे से शब्द में आपको सिखा दूं क्लॉज क्या होता है। क्लॉज का मतलब होता है ग्रुप ऑफ वर्ड्स, जो या तो इंडिविजुअली लो तब भी मीनिंगफुल होगा और किसी दूसरे सेंटेंस का भाग बन जाए तो भी मीनिंगफुल है। जैसे I work hard एक सेंटेंस, I will succeed बेटा दूसरा सेंटेंस, और ये दोनों को मिला दिया if I work hard I will succeed. देखो एक कंडीशनल सेंटेंस बन गया। कंडीशनल सेंटेंस में जो दो क्लॉसेस होते हैं ना, उनका नाम क्या है? एक का नाम है प्रिंसिपल क्लॉज। भाई अगर मैं कहूं कि अगर मैं मेहनत करती तो, फिर आप पूछोगे ना भाई उससे क्या होता? I will succeed, अगर मैं मेहनत करूंगी तो मैं सफल हो जाऊंगी, यानी मेन मुद्दा तो सफलता है। यही है मेन क्लॉज जिसको आप कहते हो principal clause, right. If I work hard, बेटा ये भी I work hard भी तो एक सेंटेंस है। I work hard subordinate clause है जिस पर यह प्रिंसिपल क्लॉज निर्भर है। देखो मेहनत करोगे तभी तो सफल होगे, तो सफल होना मेहनत करने पर निर्भर करता है। I work hard बेटा ये सबॉर्डिनेट क्लॉज है, I will succeed ये प्रिंसिपल क्लॉज है। दो तरह के सेंटेंसेस है इसमें और दोनों मिलके भी एक सेंटेंस बना रहा है। If I work hard I will succeed. यानी जब आप कंडीशनल सेंटेंस पढ़ोगे तो बेटा इफ वाले भाग में सबॉर्डिनेट क्लॉज होगा। बेटा इसीलिए इफ को जानते हो क्या कहते हैं? सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन, क्योंकि वो इफ जो होते हैं वो सबॉर्डिनेट क्लॉज के साथ जुड़ा होता है। इसको मैं आगे लगाऊं या इसको उठा के पीछे लगा दूं, ये इफ क्लॉज कहलाता है सबॉर्डिनेट क्लॉज, और जो मेन मुद्दा है वो प्रिंसिपल क्लॉज है। अब हम चलते हैं जो different types of conditional sentence है और एग्जाम में कैसे आता है ये जरा ध्यान से देखो। सबसे पहले हम टाइप 1 में चले जाएं ताकि आपको टाइप वाइज जब अगर पढ़ा ही रहे हैं तो सबसे पहले हम टाइप 1 में जाएंगे और वो है <clears throat> वेट, पास्ट कंडीशनल के बाद सबसे पहले हम आते हैं फ्यूचर कंडीशनल में। सबसे पहले फ्यूचर conditional सेंटेंस में देखेंगे जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। आज ये पूरा कंप्लीट चैप्टर फिनिश कर दूंगी। और एक चीज मैं आपको बताती हूँ बेटा, conditional सेंटेंस बहुत आसान चैप्टर है, क्वेश्चन बहुत आते हैं। सबसे पहले देखो फ्यूचर conditional सेंटेंस, इसको अभी पीडीएफ थोड़ी देर में आपके साथ शेयर कर लूंगी मैं, golden rules by neetu singh में। फ्यूचर conditional सेंटेंस बेटा टाइप 1 conditional सेंटेंस है। अब ये है क्या, सुनो ध्यान से। अगर मैं दिल्ली आऊंगी तो आपसे मिलूंगी। बेटा ये दोनों फ्यूचर है, याद रखना। टेंस में आपको मैंने पास्ट भी पढ़ाया था, वर्ब का सेकेंड फॉर्म पास्ट इंडेफिनिट, पास्ट का पास्ट भी पढ़ाया था, पास्ट परफेक्ट। लेकिन मैंने आपको दो फ्यूचर नहीं पढ़ाया कि ये फ्यूचर है और उससे ज्यादा फ्यूचर भी एक और है, नहीं है, मेरे पास सिर्फ एक फ्यूचर है। लेकिन अभी तो दो फ्यूचर की बात कर रही हूं। मैं दिल्ली आऊंगी फ्यूचर में, उसके बाद फ्यूचर में आपसे मिलूंगी। बेटा ज्यादा फ्यूचर कौन है? मिलना। उसके पहले क्या होगा? आना। तो जो ज्यादा नजदीक वाला है ना बेटा, उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में लगाना पड़ेगा। आपके पास डबल फ्यूचर नहीं है, ना लाइफ में है ना टेंस में है, डबल फ्यूचर नहीं है, इसीलिए आप डबल फ्यूचर नहीं लिख सकते हो। हिंदी में क्या कहते हैं? अगर मैं आऊंगी तो आपसे मिलूंगी। आप कहोगे अगर मैं आऊंगा, आऊंगा मतलब पहला कंडीशन है, पहला एक्शन है फ्यूचर का, अब मिलूंगा दूसरा एक्शन है फ्यूचर में, और सेकेंड एक्शन डिपेंड कर रहा है पहले एक्शन पर। बेटा याद रखना, ऐसे कंडीशन में आपको पहला एक्शन को प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस या सिंपल प्रेजेंट टेंस में लगाना पड़ेगा, और जो सेकेंड एक्शन होगा वो सिंपल फ्यूचर टेंस में लगाना पड़ेगा। यानी अगर मैं आऊंगी, पहले आओगे इफ आई कम, उसके बाद मिलोगे आई विल मीट यू। अब देखो जो मैंने आपको कहा, पहला एक्शन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में होगा और दूसरा फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में। अब जल्दी से कुछ क्वेश्चंस करके देख लेते हैं कि क्या हमें समझ में आ रहा है। देखो तो, if I go to Agra I will see the Taj Mahal, very good. देखो आजा, क्वेश्चन देखो और मुझे आंसर बताते चले जाओ, इनमें से <clears throat> आंसर कौन सा होगा। देखो 1 से लेकर 5 तक फटाफट करो और बताते जाओ आंसर क्या होगा। बताओ तो क्या होगा। वेरी गुड, बहुत अच्छा। सुनो, यस, बिल्कुल सही कर रहे हो। देखो, unless you will study hard you can not pass. आप कहोगे मैम इसमें तो एक ही विल है, कोई बात नहीं बेटा, विल एक ही है लेकिन वो गलत जगह पर है। आप यहाँ चाहो तो लगा सकते थे, यहाँ पे विल की जगह पे कैन लगा दिया। मैंने क्या कहा था, इफ वाले भाग में विल नहीं आता, यानी पहला एक्शन में विल नहीं आएगा, और ये पहला ही तो एक्शन है, इससे विल हटा दो। Unless you study hard you can not pass. Next आओ, he will tell you about it, वो उसके बारे में आपको बता देगा। When he will come back. बेटा when, if के जगह पे व्हेन है, यहाँ पे इफ के जगह पे अनलेस है। जो भी ऐसा वर्ड दिखे समझ जाना उसके साथ जो चिपका हुआ सेंटेंस है वो विल नहीं लेगा। तो अनलेस ही कम्स बैक होगा। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस चाहिए ना। क्या कह रहा है कि जब वो आएगा तो वो आपको उसके बारे में बताएगा। बेटा पहले आएगा, फर्स्ट एक्शन में विल नहीं आएगा। वी शैल गो आउट, हम बाहर जाएँगे। If it does not rain. बेटा यहाँ तो टेंस में ही गलत कर दिया। डज नॉट के साथ वर्ब का एस ई एस फॉर्म नहीं आता है ना। वी विल वेट, हम लोग इंतजार करेंगे। Till you will finish your lunch. बेटा पहले आप लंच फिनिश कर लोगे फिर तो हमसे मिलोगे। और ये जो टिल है वही इफ के प्लेस पे टिल है। इफ के प्लेस पे देखो यहाँ इफ है ही, इफ के प्लेस पे यहाँ व्हेन है ही। ये पहला एक्शन है till you finish your lunch, right. फिर से देखो, इफ वाले भाग में विल नहीं आएगा, इफ वाले भाग में विल नहीं आएगा, है ना। इफ वाले भाग में बेटा, इफ वाला भाग का मतलब व्हेन है यहाँ पे। देखो ध्यान से, if I play my best, अगर मैं अच्छा खेलूं, I can win any day. क्या लगा दिया विल के जगह पे, ठीक है यार, मॉडल तो लगाया ना। If you finish your homework I will give you an ice cream. अगर तुम होमवर्क खत्म कर लोगे मैं तुम्हें आइसक्रीम दूँगा। We will rest for some time when we reach the top. पहले टॉप में पहुँचेंगे तब ना रेस्ट करेंगे, तो हम थोड़े देर के लिए रेस्ट करेंगे जब हम ऊपर पहुँचेंगे। तो देखो <clears throat> 1 से लेकर 7 तक बताओ।
क्लियर? आ जाओ एट नाइन टेन, देखो तो क्लियर। नेक्स्ट आओ, we will revise it when he is comes back. तो मैं कहूंगी व्हेन ही कम्स बैक होगा बेटा। जब मैंने कहा ही विल रिवाइज इट, वो उसे रिवाइज करेगा जब वो वापस आएगा तो। लेकिन मैं जब ऑप्शन में आई तो मेरे पास तो है ही नहीं। व्हेन ही कम्स बैक होगा, कम्स बैक तो है ही नहीं। तब फिर मैं चुनूंगी कि कौन सा सही लगेगा। He will revise it <clears throat> on coming back, right, on preposition, और उसके बाद वर्ब आईएनजी फॉर्म में आ गया, ठीक है। यानी अगर ये कम्स रहता तो मैं इस ऑप्शन को मार्क करती, है ही नहीं। If he has time, verb का S E S form, he will telephone, he will, देखो पहला प्रेजेंट इंडेफिनिट में और दूसरा फ्यूचर में, ठीक तो है, नो इंप्रूवमेंट। इफ वाले भाग में विल नहीं आता बेटा। मैक्सिमम क्वेश्चन दस में से नौ क्वेश्चन आपके एग्जाम में यही आते हैं, इफ वाले भाग में विल नहीं आता। चलो ये आपका टाइप वन है। टाइप वन कौन सा है? टाइप वन बेटा, टाइप वन, टाइप वन बार बार क्यों बोल रही हूं मैं, हमें तो बोलने की जरूरत ही नहीं है टाइप वन। लेकिन हाँ टीजीटी, ठीक है, पीजीटी के एग्जाम में वो टाइप वाइज भी पूछ लेते हैं। एक फ्यूचर का कंडीशनल सेंटेंस दे देंगे, बोलेंगे टाइप वन है, टाइप टू है, टाइप थ्री है, कौन सा टाइप है। तो इसीलिए मैंने आपको लिख दिया। अब सुनो ध्यान से बेटा, फ्यूचर कंडीशनल सेंटेंस में पहला एक्शन में विल शैल नहीं आता, पहला इंडेफिनिट और उसके बाद सेकेंड एक्शन में फ्यूचर हो सकता है, कैन भी हो सकता है, विल, कैन, शैल कुछ भी हो सकता है, ठीक है। चलो अब आओ नेक्स्ट में आते हैं, प्रेजेंट कंडीशनल सेंटेंस। अगर मैं अमीर होती, अब ये क्या है, अमीर होती मतलब नहीं हूं। अगर आप जैसे कहते हो मैम अगर मैं अमीर होता तो मैं दिल्ली आके पढ़ता, है ना। कब बात कर रहे हो, भूतकाल की नहीं, प्रेजेंट की। आप कहोगे ma'am if I were rich, आप कहोगे आपने टेंस में तो आई वॉज रिच पढ़ाया था, याद करो तो इमेजिनेशन में वर पढ़ाया था, है ना, इमेजिनेशन में वर पढ़ाया था। अगर कहोगे if I were the prime minister I would increase employment opportunities, महसूस करते हो ना, अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो रोजगार के अवसर बढ़ाता। देखो If I were you, अगर मैं तुम्हारी जगह होती। If I were in your place, अगर मैं तुम्हारी जगह होती। If I were in your shoes, अगर मैं तुम्हारी जगह होती। कहोगे शूज क्यों? बेटा कहते हैं जो जूते पहना है ना उसी को पता है जूते कहाँ काट रहा है, वरना बाकी को तो बाहर से चकाचक चमचमाता हुआ जूता दिख रहा है। लेकिन तीनों का एक ही मतलब है, अगर मैं तुम्हारी जगह होती, I would not trust anyone, मैं किसी पर भरोसा नहीं करती। ये क्या बता रहा है? Present imagination. If Mahatma Gandhi were alive today, Mahatma Gandhi singular है बेटा, वॉज आना चाहिए था, लेकिन वर है। देखो, he would feel sorry for the Congress party, उन्हें अफसोस होता कांग्रेस पार्टी की हालत देखकर। ये सारे सेंटेंस में इफ वाले भाग में वर आया, क्यों? क्योंकि सारा प्रेजेंट इमेजिनेशन है। बेटा डी ट्रिपल एस बी का मैं आदित्य एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व भी कराऊंगी आपको, ठीक है? क्लियर? देखो, if I were the prime minister, यानी सब्जेक्ट प्लस वर। अगर कहोगे मैम ये तो इमेजिनरी पोजीशन है, अब अगर मैं इमेजिनरी पोजीशन की बात कर रही हूं तो जरा क्वेश्चन देखो, तो जो पढ़ा दिया बेटा क्वेश्चन वहीं से आएगा। चलो देखो तो, आ जाओ। I wish, काश, I am, एम नहीं यार, आई वर। क्यों? कह रहे हैं काश मैं दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति होता। कंडीशनल सेंटेंस अभी पढ़ाया नहीं इसमें, इसमें तो सिर्फ मैंने बताया है काश मैं होता, प्रेजेंट इमेजिनेशन। ओके फाइन, अगर अमीर हो जाते तो क्या करते? If I am a millionaire, if he were a millionaire, कोई भी सब्जेक्ट हो बेटा इफ वाले भाग में वर लगाओगे। He would help the millennium project. देखो इसका स्ट्रक्चर देखो जरा ध्यान से, इफ वाले भाग में सब्जेक्ट प्लस वर है, है ना, प्लस सेकेंड भाग में ही वुड प्लस वर्ब का बेस फॉर्म है। बेटा ये जो स्ट्रक्चर है ना इसको रट्टा मार लो। इफ वाले भाग में सब्जेक्ट प्लस वी टू, किसको छोड़कर? वॉज को छोड़कर। तो सेकेंड भाग में वुड प्लस वर्ब का बेस फॉर्म होगा। आ जाओ, I would accept the offer, मैं वुड प्लस वर्ब का base form offer. If I were you, were, were मतलब बिल्कुल तो सही है, इफ वाले भाग में वर है यानी कि नो एरर। इसमें देखो जरा ध्यान से, वुड प्लस वर्ब का base form, would plus verb का बेस फॉर्म, और इफ वाले भाग में सब्जेक्ट प्लस वर, ठीक तो है, कोई, कोई एरर ही नहीं है। देखो है ना? इफ वाले भाग में वर लगाओ। If I were he, him नहीं ही, अगर मैं इस लड़के की जगह होती, I wouldn't accept this project, मैं ये प्रोजेक्ट एक्सेप्ट नहीं करती। देखो इफ वाले भाग में वॉज नहीं आता, ये ध्यान से देख लो बेटा, यही तो स्ट्रक्चर है। और अगर आप इफ हटा दोगे ना तो वर आगे आ जाएगा। कहोगे डिफरेंस क्या है? कोई डिफरेंस नहीं है। तो किया क्यों? देखो बेटा एक चीज बताती हूँ, मान लो घर का जो मुखिया वो मर जाएगा तो कोई ना कोई तो उसकी जगह लेगा ना। यही है इन्वर्जन कि अगर इफ हट गया तो वर उठ के आगे जाएगा, तभी तो बैलेंस होगा। नहीं, क्वेश्चन मार्क नहीं लगेगा। कुछ लोग कहते हैं मैम हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब उठ के आगे चल गया तो क्वेश्चन मार्क लगेगा ना। बेटा इन्वर्जन में आपको कम से कम पंद्रह तरीके के सेंटेंस बताऊंगी मैं, पंद्रह तरीके के। उसमें से एक होता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस जो आपको आता है क्योंकि आप टेंस पढ़ लेते हो, वरना कई जगह ऐसा होता है जहां पे हेल्पिंग वर्ब उठ के आगे जाता है। मे गॉड ब्लेस यू, क्या ये क्वेश्चन है? नहीं है। मे आगे है तो क्या हुआ? May I come in sir, हाँ ये क्वेश्चन है, राइट। ये इंट्रोगेटिव में आप एक निवेदन कर रहे हो। लेकिन याद रखना हमेशा हेल्पिंग वर्ब उठ के आगे चल जाए या मेन वर्ब उठ के आगे चल जाए तो वो क्वेश्चन नहीं बन जाता। यानी ये स्ट्रक्चर दो तरीके से हम कर सकते हैं। कैसे? If I were rich I would help the poor, were I rich I would help the poor. देखो ठीक है, अब आओ नेक्स्ट देखो जरा ध्यान से। अगर मैं कहूं ठीक है, अगर मैं अमीर होती, इफ आई वर रिच, अगर मेरे पास पैसे होते, if I had money, again verb का सेकंड फॉर्म ले रही हूं बेटा, I would help the poor. देखो if he had two cars, अगर उसके पास दो गाड़ियां होती है ना, I would give one to you, एक मैं तुम्हें दे देती। If I had surplus money, अगर मेरे पास सरप्लस मनी होते, I would donate it to PM relief fund, PM relief fund में डोनेट कर देती। If I had a gun, अगर मेरे पास बंदूक होता ना, आई वुड शूट यू, तुम्हें मैं गोली मार देती। देखो समझ में आया? अब मैं आपको ये दो को मिक्स करके एक सेंटेंस देती हूं और मुझे बना के दिखाओ तो। अगर मैं पंछी होती तो आकाश में उड़ती।
देखो दूसरा, अगर मेरे पास पंख होते, बेटा आप देख रहे हो दो तरह का स्ट्रक्चर है, एक अगर मैं होती और दूसरा अगर मेरे पास होते, दो तरह का स्ट्रक्चर दे रही हूं। पंख होते तो मैं तुमसे मिलने आ जाती, है ना। भगवान ने इंसान को पंख ही नहीं दिया, नहीं तो रोज रात में दरवाजा बंद करते तुम लोग और खिड़की खोलते और फड़फड़ फड़फड़ उड़ के पहुंच जाते उसके पास, वो फड़फड़ करके आ जाती तुम्हारे पास। नहीं, इधर माँ बाप दरवाजे पे पहरा देते रह जाते, राइट। अगर मैं पंछी होती, बेटा इसी स्ट्रक्चर में याद रखना, हमको वर्ब का सेकेंड फॉर्म चाहिए, खाली एक ही तो मना कर रही हूं, वॉज नहीं लगाओ, बाकी कोई भी we to लगा दो। अगर मैं कहूं मैं पंछी होती, यानी बेटा इमेजिनरी पोजीशन की बात कर रही हूं। If I were a bird, देखो मैं आकाश में उड़ती, आई वुड प्लस वर्ब का base form, I would fly in the sky. If I were a bird I would fly in the sky. अगर मेरे पास पंख होते, इफ आई हैड विंग्स, देखो अगर मेरे पास पंख होते, देखो तो मैं तुमसे मिलने आ जाती, I would, देखो इफ आई हैड विंग्स, है ना, I would come, I would come, क्या करने, टू मीट यू, देखो राइट। कोई भी we to चलेगा बेटा, कोई भी we to चलेगा वॉज को छोड़कर, कोई भी we to चलेगा वॉज को छोड़कर। चलो ये आपका हो गया प्रेजेंट इमेजिनेशन। बेटा प्रेजेंट इमेजिनेशन में दो बताया मैंने, मैं और बता दूं लो। अगर कहोगे मैडम आप बहुत भारी भरकम हो गई हो, मैं कहूंगी यार मैं गलत प्लैनेट पे ही हूं, है ना। अगर मैं खाली इस प्लैनेट को छोड़कर थोड़ा सा खिसक के पैदा होती मून पर, if I lived on the moon I would weigh only 10 kgs, 1/6 तो हो ही जाती ना। तो देखो फिर आप क्या कहोगे, हाँ मैम निश्चिंत रहो, if you lived on the moon, यानी वर्ब का सेकंड फॉर्म, कब लिव्ड बेटा, प्रेजेंट इमेजिनेशन है, वुड प्लस वर्ब का बेस फॉर्म। बेटा वेट जो होता है ना नाउन होता है, वे की बात कर रही हूं।
है ना। देखो subject plus V two would plus verb का बेस फॉर्म। बेटा मैंने क्या कहा, सब कुछ भूल जाओ, इफ वाले भाग में वॉज नहीं आएगा, बस कोई भी we to लगा दो। और सेकंड भाग में वुड प्लस वर्ब का बेस फॉर्म। ध्यान से देखो, इफ यू प्लस वर्ब का second form, would plus verb का बेस फॉर्म हो गया, क्लियर। इफ प्लस वर्ब का second form, would plus, would कहाँ है, अरे वुड ही नहीं है, वुड लो, समझ में आ गया। इफ वाले भाग में we to है तो सेकंड भाग में वुड प्लस वर्ब का बेस फॉर्म होगा, देखो, राइट। और इमेजिनेशन और बता दूं कि बेटा जरूरी नहीं कि मैं हमेशा एक ही स्ट्रक्चर कहूं। अगर मैं कहूं वो ऐसे चलता है जैसे कि पूरी धरती उसी की हो, बेटा पूरी धरती उसकी नहीं है, मैं इमेजिनरी बता रही हूं। वो ऐसे चलता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, जैसे पूरी धरती उसी की हो। बेटा वर्ब का सेकेंड फॉर्म, नो एरर है यहाँ पे। प्रेजेंट इमेजिनेशन में वर्ब का सेकेंड फॉर्म, देखो अगर मैं कहूं it is time, it is high time, बेटा वो भी तो प्रेजेंट इमेजिनेशन बता रहा था टेंस में, जिसमें मैंने कहा था आपको कि it is time, it is high time के बाद अगर सब्जेक्ट दिखाई दे तो एक्सक्यूज मी वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगाइए, वही तो था डिड। और मैं यहां भी यही कह रही हूं कि ये भी प्रेजेंट इमेजिनेशन है। अगर मैं पंछी होती, प्रेजेंट इमेजिनेशन, पास्ट की बात नहीं कर रही हूं, ठीक है ना। वर्ब का second form, if I if I lived on the moon, verb का सेकेंड फॉर्म, यानी सब कुछ मिला के आपको मैं एक ही चीज कहूंगी बेटा, एक स्ट्रक्चर याद रख लो, V2 कोई भी लगा दो, चाहे आप वर लगा दो, चाहे आप हैड लगा दो, चाहे आप न्यू लगा दो या कुछ भी लगा दो, खाली आपको वॉज नहीं लगाना है, बस इतना कह रही हूं मैं, राइट। समझ में आया? बोलो, क्लियर हो गया? ये देखो, मैरी वुड प्लस वर्ब का बेस फॉर्म, तो इधर सब्जेक्ट प्लस we to होगा ना, सब्जेक्ट प्लस we to और वुड प्लस वर्ब का बेस फॉर्म, देखो क्या होगा, वेंट। यानी आपको मैंने दो स्ट्रक्चर सिखाया, जो दो स्ट्रक्चर सिखाया है उसको आपको याद रखना है कि वो कौन सा दो स्ट्रक्चर है। बेटा मैंने आपको जो समझाया है वो देखो क्या समझाया, पहले आपको दो स्ट्रक्चर पुख्ता कर लूं, उसके बाद आगे पढ़ूंगी। सिर्फ तीन स्ट्रक्चर में पूरा कंडीशनल सेंटेंस बेटा खत्म है, फिनिश्ड है। देखो ध्यान से, मैंने आपको जो दो स्ट्रक्चर सिखाया, एक पहले बताया कि इफ वाले भाग में विल शैल आपको नहीं दिखेगा, ठीक है, इफ वाले भाग में विल शैल नहीं आएगा। यहां पे इफ वाले भाग में आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस लगाना जिसमें आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करते हो, और दूसरे भाग में subject plus will plus verb का बेस फॉर्म लगाना। इस विल के जगह पे हो सकता है कैन हो, हो सकता है मे हो, कोई भी मॉडल हो सकता है। ये पहला स्ट्रक्चर था जो मैंने आपको कहा था, इफ वाले भाग में विल शैल नहीं आएगा, जो आपको याद रखना है। दूसरा मैंने आपको ये समझाया था कि अगर इफ वाले भाग में सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकेंड फॉर्म दिखाई दे तो उसके बाद वाले भाग में वुड प्लस वर्ब का बेस फॉर्म होना चाहिए। और इसमें मैंने आपको एक ही चीज, छोटी सी चीज समझाई है, और वो ये है कि इस वॉज के प्लेस पर आप कोई भी we to लगा दो, खाली वॉज नहीं दिखाई देना चाहिए। बस यही तो दो स्ट्रक्चर अभी आपको सिखाया। ये दो स्ट्रक्चर है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, और तीसरा स्ट्रक्चर बताऊंगी और ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। क्लियर? सिर्फ ये दो स्ट्रक्चर है। इफ वाले भाग में विल शैल दिखाई नहीं देना चाहिए। तो मैं एक चीज और लिख दूं साथ में, भाई दो दो स्ट्रक्चर जब पढ़ाई रही हूं तो यहां पे एक चीज और इंक्लूड कर दूं, इफ वाले भाग में आपको वॉज भी दिखना नहीं चाहिए। लो, यानी एक साथ फिनिश्ड हो गया हमारा दोनों का पंगा, जहां से 10 में से 9 क्वेश्चन आते हैं। इफ वाले भाग में विल शैल नहीं दिखेगा, इफ वाले भाग में वॉज भी नहीं दिखेगा। फिर से आओ, कई लोग क्या करते हैं ना, कहते हैं if I would come I would meet you. अरे भाई इफ वाले भाग में वुड भी नहीं आएगा, इफ वाले भाग में वुड भी नहीं आएगा, इफ वाले भाग में we to आ रहा है, इफ वाले भाग में वुड नहीं आ रहा बेटा, वुड इधर आ रहा है। तो हम लोगों ने दो कंप्लीट देख लिया, और वो था आपका, देखो सबसे पहले हमने आपको प्रेजेंट इमेजिनरी सेंटेंस टाइप 2 था, इसीलिए फ्यूचर के बाद पढ़ाया, ये आपको मैंने कंप्लीट करा दिया है। देखो उसके बाद प्रेजेंट इमेजिनरी में मैंने आपको ये बता दिया we to, और उसके बाद प्रेजेंट इमेजिनरी का एक we to का अलग से बताया, फिर तीनों का मिक्स्ड कर दिया। भाई वर है वो भी we to है, हैड है वो भी we to है, we to है वो भी we to है, तो भैया क्या नहीं लगाना है, एक ही बता दो ना, खाली वॉज नहीं लगाना है, बाकी सबका स्ट्रक्चर सेम था। लेकिन मैंने तीन अलग अलग किया ताकि आपको ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस कर सको।
अब हम लास्ट टाइप में आते हैं, टाइप थ्री, जिसको कहते हैं पास्ट कंडीशनल सेंटेंस। मान लो आपने अगर मुझे कहा कि मैडम कल आप पार्टी के बाद मुझे साथ में लेके नहीं निकली, मुझे बहुत परेशानी हुई। मैंने कहा मैंने तुम्हें देखा ही नहीं था, अरे मैं वहीं पर बस स्टैंड पे खड़ा था। भाई अगर मैंने तुम्हें देखा होता तो मैं तुम्हें जरूर अपने साथ ले आती। ये कब का है? अब ये कर सकते हो फिर से? नहीं कर सकते हो। कुछ हो सकता है इसका? नहीं, क्योंकि कल खत्म है, कल खत्म है। आप कहोगे ऐसे कि मैम आप मुझे लेके नहीं गई, तो मैं कहूंगी if I had seen you I would have taken you along with me. ठीक है, फिर से सुनो, धोनी नहीं खेला यार, इसलिए तो मैच हार गए। अगर धोनी ने खेला होता ना तो हम मैच जीत गए होते। यानी अब मैच हार के बैठे हैं, ये पास्ट है, पास्ट का सुनो। If Dhoni had played for India we would have won the match, right? अगर आप कहोगे मैम एक और तरीका, तो एक और तरीका हमने वर में देखा था, बाकी किसी में नहीं था। Inversion, had Dhoni played for India we would have won the match. बेटा ये अभी के लिए नहीं है, प्रेजेंट इमेजिनेशन नहीं है, ये फ्यूचर के लिए नहीं है, ये पास्ट के लिए जो खत्म है, अब तक नहीं, अब खत्म है। अगर मैं कहूं अगर धोनी ने खेला होता, मतलब नहीं खेला, मैच खत्म है। अगर मैंने तुम्हें देखा होता, नहीं देखा, वो खत्म है, मैंने तुम्हें लिफ्ट नहीं दिया। समझ में आया? देखो ध्यान से, इसी स्ट्रक्चर को ध्यान में रखते हुए बेटा आप ये क्वेश्चन नंबर थोड़ा गलत हो गया है, देख लेना, ठीक है। If I had gone to Delhi, देखो if I had, had plus V three, would have plus V three, I would have got infected. यानी हैड प्लस वी थ्री, कहोगे ना भाई मुझे कोविड नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ? अरे भाई मैं तो गांव में बैठा हुआ था, अगर दिल्ली जाता ना तो इन्फेक्शन हो गया होता मुझे भी। इसका मतलब नहीं हुआ, पास्ट है, खत्म है मामला। If I had got a chance to meet the superstar, I would have been, been मतलब वर्ब का third form. John would have told you the truth, John ने तुम्हें सच बताया होता। If you had asked, देखो हैड प्लस वी थ्री और would have plus V three सही तो है, had plus V three, would have plus V three, इसका मतलब नो एरर ही है। देखो हैड you worked hard, ये बिल्कुल सही है। If you had worked hard को हमने हैड you worked hard लगा दिया, लेकिन you will नहीं होगा, you would have past होगा। देखो इसमें no error, would have plus V three पहले कर दिया है, कोई बात नहीं, और इफ में had plus V three no error है, ठीक है। ये दोनों तो मैंने खाली एग्जाम्पल्स बताए थे खुद ही, ये दोनों तो सही होंगे ही। ये दोनों को देखो, तीन और है, जल्दी फटाफट देखो तो।
और आंसर बताते जाओ तो। If he had plus V three, if वाले भाग में हैड प्लस वी थ्री है बेटा, सेकेंड भाग में वुड, अरे ये क्या है, ये तो गलत हो गया है ना, क्या होना चाहिए था, would have plus V three, get का थर्ड फॉर्म गॉट। आए समझ में? हैड प्लस वी थ्री देखो तो बेटा आगे वुड हैव प्लस वी थ्री देखो, हैड प्लस वी थ्री देखो तो आगे would have plus V three देखो। अगर मे भी है तो माइट कर दो ना, पास्ट टेंस कर दो, might not plus have plus V three. अगर उसने गाड़ी को आते देखा होता तो वो वो रोड क्रॉस नहीं करती, वुड नॉट हैव क्रॉस्ड। आप कहोगे मैम विल तो है नहीं तो वुड क्यों करे, चलो माइट लगा लो, लेकिन वुड लगा लोगे तो भी सही मीनिंग निकलेगा, रोड क्रॉस नहीं करती, would not have crossed. Had plus V three, would have plus V three, would have plus V three, यानी आपको सिर्फ स्ट्रक्चर याद रखना है। Had plus V three, would have plus V three, had plus V three, would have plus V three. यानी अगर आप इसको देखोगे तो मैं आखिरी स्ट्रक्चर लिखने जा रही हूं अब, और वो स्ट्रक्चर है पास्ट का, हैड प्लस वी थ्री, आगे सब्जेक्ट के बाद would have plus V three. ये तीन है। पहला फ्यूचर कंडीशनल का सेंटेंस है, फ्यूचर कंडीशनल है देखो। दूसरा प्रेजेंट कंडीशनल है, और तीसरा पास्ट कंडीशनल है। देखो अगर मैं इसी एक को, जो आपने कहा ना अमीर वाली बात, तीन तरीके से कह सकती हूं। देखो अगर मैं अमीर बन जाऊंगी तो तुम्हारी सहायता करूंगी। इफ आई बिकम, वर्ब का first form, become rich, I will help you. अगर मैं अमीर होती, if I were rich, I would help you. अब पैसे वाली हूं मैं, पास्ट की बात कर रही हूं कि अगर मैं उस समय अमीर होती ना तो तुम्हारी सहायता करती। If I had been rich, I would have helped you. देख लिया, प्रेजेंट में अगर मैं अमीर होती तो, फ्यूचर में अगर मैं अमीर बन जाऊंगी तो, और पास्ट में अगर मैं अमीर होती उस समय तो तुम्हारी सहायता कर दी होती। देखो क्लियर? अब आओ बस एक छोटा सा और स्ट्रक्चर देख लो, बाकी ऐसे कोई जरूरी नहीं है ये, ठीक है। एक छोटा सा और स्ट्रक्चर देख लो और इसके बाद हमारा देखो एक क्लास में कंडीशनल सेंटेंस का जो तीन स्ट्रक्चर आता है, बेटा मैं ये कहूंगी आपको एक चीज सजेस्ट करूंगी, आ, इसको आप स्क्रीन, आप इसका पिक ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। एक ही जगह पे पूरा निचोड़ है ये, ये पूरा निचोड़ एक ही जगह पे है कि जो आपको तीन चीज सिखाया, इफ वाले भाग में विल शैल नहीं आता, इफ वाले भाग में वॉज नहीं आता, इफ वाले भाग में वुड नहीं आता, इफ वाले भाग में we one दिखाई दे तो आगे विल या कैन प्लस वर्ब का बेस फॉर्म, इफ वाले भाग में we to दिखाई दे तो बेटा आगे वुड प्लस वर्ब का बेस फॉर्म, इफ वाले भाग में हैड प्लस वी थ्री दिखाई दे तो आगे would have plus V three, ठीक है। बट फॉर योर हेल्प, बेटा इसका कहना है तुम्हारे हेल्प के बिना, without your help, but for का मतलब है विदाउट, ठीक है, इसका मतलब है without. I would have failed, मैं फेल कर गया होता, इसका मतलब क्या है, if you had not helped me. दूसरा, but for his timely arrival, उसके समय से अराइवल के बिना पेशेंट वुड हैव डाइड, मरीज मर गया होता। यानी अगर पेशेंट का अराइवल, अगर टाइमली अराइवल नहीं होता डॉक्टर का तो देखो बट फॉर का मतलब निकल रहा है विदाउट। ये एक स्ट्रक्चर और है जहां पे इफ वाले भाग को छोटा करने का तरीका है कि बट फॉर का मतलब क्या निकल रहा है यहां पे, if your help, if you had not helped. अब इतना बड़ा लिखने के बदले में वो लिख दिया बट फॉर योर हेल्प, तुम्हारे हेल्प के बिना। लेकिन कोई बहुत बड़ा ये स्ट्रक्चर नहीं है और ये इंपॉर्टेंट नहीं है ज्यादा। जो तीन स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको खत्म करा दिया। चलो thank you so much. KD live app को डाउनलोड कर लो और वहां पे, अ, नीतू मैम्स बैचेस जो है उसको देखो और जो मर्जी आप ले लो। Thank you so much.